एक ही छत के नीचे TILES और SANITARY वेयर का ए टू जेड मटेरियल उसको अवेलेबल हो जाएगा और जितनी मात्रा में चाहिए।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
और सात से आठ लाख डिब्बे का स्टॉक मेंटेन करते हैं, जो बिहार में कोई ऐसा नहीं है।
अच्छा।
इतना सुबह बिहार के कोई भी कोना रहे नाइट जर्नी में सुबह वहाँ पे पहुँच जाता है माल।
हाँ। अच्छा।
पटना में हमारे कम से कम सौ काउंटर हो गए, सौ डीलर, सब एरिया वाइज।
अच्छा, सौ डीलर। शुरू करना चाहते हैं अगर TILES और SANITARY वेयर का व्यापार तो VIDEO को देखिए एक बार। Jai Hind, वंदे मातरम। मैं बीके सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने YOUR VOICE यूट्यूब चैनल पे। और रोजगार की तलाश में दोस्तों आज हम पहुंच गए हैं पटना और यहां से पूरे बिहार में डिस्ट्रीब्यूटर आप कैसे बन पाएंगे उसका डिटेल लेंगे हम इनके ऑनर से। और जो हम पहुंचे हैं जगह है पटना का जगनपुरा और ये जो जगह है ये है ओम सिरेमिक। ओम सिरेमिक के साथ जुड़ के आप कैसे अपना व्यापार स्टार्ट कर पाएंगे उसका डिटेल लेने के लिए हम बात करेंगे इसके ऑनर से। और आपको बता दूं ये पूरा जो एरिया है इनका पचास हजार स्क्वायर फीट में फैला हुआ एरिया है। पैंतीस हजार स्क्वायर फीट में इनका वेयर हाउस है, पाँच हजार स्क्वायर फीट में इनका जो है डिस्प्ले हाउस है और जो दस हजार स्क्वायर फीट है जो गाड़ियों का आने का जो स्पेस है वो दिया हुआ है इन्होंने। काफ़ी बड़े लेवल पे काम है। आप इनके साथ जुड़ के कैसे अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं उसका पूरा डिटेल हम लेंगे। और डिटेल लेने से पहले मैं चाहूँगा कि चलते हैं इनका हम एक बार वेयर हाउस और सैंपल हाउस विजिट कराते हैं। तो गाइस अभी तक हमने आपको वेयर हाउस दिखाया और वेयर हाउस दिखाने के बाद ओम सिरेमिक के डिस्प्ले सेंटर पे हम पहुंच गए हैं। डिस्प्ले सेंटर पे पूछेंगे हम प्रकाश जी से कि क्या-क्या मिलने वाला है और आपको इनके साथ जुड़ के कैसे आसानी से व्यापार कर पाएंगे और बाकी जगह से जुड़ने की अपेक्षा यहाँ से आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है, पूरी जानकारी के लिए मिलते हैं प्रकाश जी से। प्रकाश जी बताइए कि अभी इस डिस्प्ले सेंटर में पूरा डिस्प्ले आप जो दिखाने वाले हैं उसका पूरा हम डिटेल में चाहेंगे कि डिटेल में बताइए कि क्या-क्या मिलने वाला है, हमारे जो लोग जुड़ेंगे उनको क्या बेनिफिट मिलने वाला है।
देखिए इसमें अपने पास TILES में डीलर लोगों को ए टू जेड यानी कि एक ही छत के नीचे TILES और SANITARY वेयर का ए टू जेड मटेरियल उसको अवेलेबल हो जाएगा और जितनी मात्रा में चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा।
मेन चीज़ होती है स्टॉक, अपने पास मेन है स्टॉक।
हाँ। हाँ।
हम लोग TILES के अंदर और सात से आठ लाख डिब्बे का स्टॉक मेंटेन करते हैं, जो बिहार में कोई ऐसा नहीं है, इतना स्टॉक मेंटेन करने वाला कोई है ही नहीं।
अच्छा, हाँ, अच्छा अच्छा, दूसरा चीज़, एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा कि स्टॉक आप मतलब बोल रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम स्टॉक करते हैं, बहुत बड़ा क्वांटिटी में, इतना बड़ा पूरे बिहार में कोई स्टॉकिस्ट नहीं है। अब कोई आदमी आपको ऑर्डर लगाता है, ऑर्डर लगाने का क्या प्रोसेस, प्रोसेस होगा और उस ऑर्डर लगाने के बाद उसको माल कितने दिन में डिलीवर होगा?
देखिए, हमारी आ, सभी डीलर के पास एक अपना कैटलॉग जो होता है डिज़ाइन का, वो उनके पास अवेलेबल रहता है।
हम्म। जी। हम्म।
दूसरा, ये हमारे जितने भी डीलर है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट एक सैंपल किट जाता है कि सारी डिज़ाइन का एक एक पीस जो अपने शोरूम में लगाता है और उनके पास जो कस्टमर आता है और वो भी एक छोटा सा स्टॉक मेंटेन करता है कि जो मानो कि पाँच सौ डिब्बे का, सात सौ डिब्बे का, जिसकी जो डीलर की जितनी कैपेसिटी, हज़ार डिब्बे का, पाँच हज़ार डिब्बे का, दस हज़ार डिब्बे का, पच्चीस हज़ार डिब्बे का, वो थोड़ा कुछ क्वांटिटी का स्टॉक मेंटेन करता है और वो अपने को ऑर्डर देता है।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म। अच्छा। हाँ।
उनके पास जो जो स्टॉक गोडाउन में डाउन हुआ हो या तो नई रिक्वायरमेंट आई हो, कस्टमर ने जो सिलेक्ट किया हो, वो सब अपने को ऑर्डर देता है, एक ऑर्डर बना करके कि भैया हमारा सात सौ डिब्बा का ऑर्डर है, तो ऑर्डर दिया, यहाँ पे व्हाट्सअप कर दिया ऑर्डर का, ऑर्डर हम लोगों ने बिल कर दिया और यहाँ से मानो कि जो वजन हो उस हिसाब से यहाँ के व्हीकल जाता है, या तो वो अपना खुद अपना व्हीकल भेज देता है ट्रांसपोर्टर।
हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ। हाँ। ठीक है। हम्म। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तीन टन वाला है पिकअप जैसे कि है, या दस टन वाला गाड़ी है, बारह टन वाला, पंद्रह टन, सत्रह टन, बीस टन, पच्चीस टन, वो गाड़ी अपना भेज देता है और यहाँ से इजीली चला जाता है सेम डे।
हाँ। तो मतलब सेम डे में डिलीवरी हो जाएगा।
हाँ, आज ऑर्डर आया, सुबह आया तो शाम शाम तक वो लोडिंग होगा, चला गया, सुबह बिहार के कोई भी कोना रहे और नाइट जर्नी में सुबह वहाँ पे पहुँच जाता है माल।
हाँ। हाँ। अच्छा, सबसे एक मेन चीज मुद्दा वाली बात यह है कि रोकड़ा, मनी, पैसा कितने से स्टार्ट होगा? अगर कोई नया आदमी इसमें जुड़ना चाहे वो कितने से स्टार्ट कर सकता है इस बिजनेस को?
देखिए, इस बिजनेस की कोई लिमिट नहीं है कि इसमें मानो कि दस लाख रुपए डाले तो भी ये बिजनेस अच्छी तरह से होगा और दस करोड़ भी डाले तो भी ये बिजनेस होगा।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मिनिमम की जो बात करें हम लोग, तो अगर मेरा जो ये वेयर हाउस है उसके साठ किलोमीटर पचास किलोमीटर के एरिया में अगर हो कोई डीलर तो उनको डेढ़ लाख रुपए के अगल बगल में अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकता है।
हम्म। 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 ठीक है।
अगर दूरी है तो दूरी वाले को क्या है कि पाँच लाख, छः लाख, चार लाख उतना इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, क्योंकि पटना के जो पचास साठ किलोमीटर के रेडियस में जो डीलर अपना बैठा हुआ है ना, वो तो कभी भी मानो कि छोटा भी व्हीकल है, टेम्पू है या पिकअप है, वो भेज करके अपना माल उठा सकता है।
हम्म। अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जो ढाई सौ किलोमीटर है उसके पास कोई कस्टमर आया है और उसको मानो कि सौ ही डिब्बा की रिक्वायरमेंट है, जिसका वजन हो जा रहा है एक टन, तो यहाँ से मानो ढाई सौ किलोमीटर भागलपुर है तो यहाँ से टेंपू जाएगा तो वो रास्ते में रह जाएगा, क्योंकि वहाँ पहुँचते पहुँचते और उसका कॉस्ट भी, लैंडिंग कॉस्ट जो है व्हीकल को ट्रांसपोर्टेशन है वो बहुत महंगा पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। हाँ। महंगा पड़ेगा। यानी कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर दूर का आदमी है जो बिजनेस को स्टार्ट करना चाहता है तो कम से कम 4-5 लाख से स्टार्ट करे।
जी उसको हाँ चार पाँच लाख, क्योंकि उसका जब भी जाएगा छः टन सात टन वाला व्हीकल जाएगा तभी उसको लैंडिंग कॉस्ट कम गिरेगी।
हम्म। कम पड़ेगा, बिल्कुल।
अगर मानो कि यह पटना के हाजीपुर है जैसे कि, तो हाजीपुर वाला तो क्या है कि अपना टेम्पू भी भेज दिया, तो भाई जाओ ना साठ डिब्बा है ले लो, सत्तर डिब्बा है, एक ही कस्टमर का है।
हाँ। हाँ। ले लो, ले लो। हाँ।
यहाँ पटना में होता ही है ना, पटना में हमारे कम से कम सौ काउंटर हो गए, सौ डीलर सब एरिया वाइज।
हाँ हाँ। अच्छा, 100 डीलर। अच्छा।
तो वो सब लोग क्या है कि उसको सैम्पलिंग वगैरह रखते हैं, किताब रखते हैं, उनके पास कस्टमर पहुंचा और ऑर्डर बना करके अपने को लिखवा दिए और अपना टेम्पू भेज दिए, पेमेंट साथ भेज दिए, यहाँ से लेकर के जा रहा।
हाँ। हम्म। हाँ। अच्छा। तो गाइस मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि अगर 50-60 किलोमीटर के अंदर है तो आपका ये बिजनेस एक डेढ़ लाख रुपए से स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन किसी भ्रम में कि 1.5 लाख में 1 लाख में मार्बल का बिजनेस होगा या TILES का बिजनेस होगा या SANITARY वेयर का बिजनेस होगा, ये नहीं होगा। अगर आप इस बिजनेस को दूर हैं, यहाँ से बैठे हुए हैं, ये आपको सारा प्रोडक्ट प्रोवाइड करेंगे, लेकिन मिनिमम 4-5 लाख रुपए आप लेके रखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस जो है आपका घट जाएगा, मार्जिन आपका बढ़ जाएगा। इसलिए जब भी स्टार्ट करें इस बिजनेस को तो 5 लाख रुपए मिनिमम आप लेके चलेंगे तो आप आसानी से कर पाएंगे और सही ढंग से उस बिजनेस को एक्सपेंशन कर पाएंगे। और अब मैं उम्मीद करूंगा प्रकाश जी से कि प्रकाश जी थोड़ा सा अपना डिस्प्ले सेंटर में दिखाइए कि कौन-कौन सा चीज़ है, हमारे व्यूअर्स कैसे जुड़ेंगे आपसे, और पूरा डिटेल के लिए हम चाहेंगे कि पूरा एक बार पूरा हमको वेयर हाउस में घुमाइए कि कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं आपके पास।
जी ज़रूर ज़रूर, आइए हम दिखाते हैं सब प्रोडक्ट आपको।
ठीक है।
ये सब बाथरूम कलेक्शन है और ये दो फीट बाई एक फीट की TILES है।
अच्छा।
ये जो लकड़ी जो जैसे दिखती है वैसे ही ये नेचुरल है।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
इसमें हाथ घुमाइए आप, मैट मैट है, बिल्कुल रुखड़ा है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
ये कलेक्शन विट्रीफाइड बॉडी पे है।
अच्छा।
ये अपना सैनिटरी वगैरह है, बेसिन है, बेसिन और पेडेस्टल है।
ये SANITARY बेसिन। अच्छा।
ये जो आप यूज़ कर सकते हैं बाथरूम वगैरह में या तो हॉल में मानो कि कोई भी आ, आ, आता है तो ये सब अपना बस वही कलेक्शन है।
हाँ हाँ हाँ। एक बार इसके अंदर अपना टावल हो गया, अपना सामान भी रख सकते हैं और ऊपर अपना हाथ मुंह भी धो सकते हैं।
जी। और अपना ये फुल बॉडी विट्रीफाइड जिसको बोलते हैं ना फुल बॉडी, ये ऊपर से नीचे तक यही चीज़ निकलेगा।
अच्छा। हाँ।
जैसे कि ग्रेनाइट होता है, मार्बल होता है, उसी की तरह का ये चीज़ हो गया।
अच्छा। हाँ।
ये फुल बॉडी विट्रीफाइड है और ये बहुत महंगा आता है और बिहार के अंदर कम लोग मंगवाने वाले हैं जो हम लोग मंगवाते हैं।
अच्छा अच्छा। ठीक है। हम्म। अच्छा। और आगे जो ये कलेक्शन है ये भी सब अपने बाथरूम का ही कलेक्शन है क्या?
जी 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 बिल्कुल बाथरूम का है, बाथरूम का ग्लू मैट कलेक्शन है।
अच्छा।
इसमें ग्लोसी भी है और मैट भी है।
हम्म।
ये आप देखिए, एक तो ये नेचुरल है कि जैसे कि ये लगाने के बाद कोई पता नहीं करे, पता नहीं चल पाएगा कि ये TILES लगा हुआ है या दीवार ऐसा है।
हाँ। हाँ।
और दूसरा चीज़ उसका हाइलाइटर जो है ना, ये ग्लोसी है जो चमक रहा है वो, और ये मैट है, रुखड़ा और ग्लोसी दोनों का कॉम्बिनेशन एक ही TILES में।
हम्म ठीक है। अच्छा अच्छा, ठीक है।
ये भी ये भी आपको हर जगह पे नहीं मिलेगा। मतलब ये बाथरूम का कलेक्शन हो गया, ये सब रिच आइटम है सब।
अच्छा, ये भी बाथरूम का स्पेशल कनेक्शन है।
हाँ ये भी बाथरूम बाथरूम कलेक्शन।
तो प्रकाश जी और क्या दिखाने वाले हैं?
ये अपना सोलह सोलह पार्किंग TILES है जिसकी बारह एम एम थिकनेस रहती है।
अच्छा, ये है।
हाँ ये ये अपना बारह एम एम थिकनेस रहती है और पार्किंग के लिए बेस्ट रहता है।
अच्छा, हाँ, अच्छा अच्छा, ठीक,
फिर अपने पास हम लोग चाइना से बीच में जो मंगवाते थे, अभी भी आ रहा है, ये चाइनीज़ रंगोली है, वो चाइना से इंपोर्ट होता है ना, ये इंडिया में नहीं बनता है।
अच्छा, हाँ, अच्छा, तो ये इंडिया में नहीं बनता है क्या? तो एक्चुअली बहुत ही खूबसूरत है गाइस, देखिए कितना जबरदस्त, मतलब मैं कह नहीं सकता, अनबिलीवेबल है ये एकदम प्रोडक्ट्स। देखिए कितना बढ़िया है।
जी।
पूरी जानकारी के लिए इनके डिस्प्ले पे जो नंबर दिया है उस नंबर पे कॉल करिए, पूरा जानकारी लीजिए, उसके बाद ही इस बिजनेस को स्टार्ट करिए। और अगर आप लोकल में रहते हैं तो यहाँ के आप पूरा चीज़ समझ सकते हैं, देख सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं हमारे फेसबुक पेज पे तो फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा, और अगर देख रहे हैं यूट्यूब पे तो चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दिए जिन लोगों को नए नए बिजनेस अपॉर्चुनिटी की आवश्यकता है। और लाइक करके बढ़ाइएगा मेरा हौसला। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, Jai Hind.